क्या सल्मान खान, शारुक खान को टक्कर दे पाएंगे? क्या उनकी फिल्म टाइगर 3 500 करोर क्लब में जा पाएगी? क्या वो पठान और जवान जैसी फिल्मों को अपनी फिल्म टाइगर 3 के जरिये पीछे छोड़ पाएंगे? जी हाँ यही आजकल सवाल सल्मान के फैंस और शारुक के फैंस के बीच इस बात को लेकर सोशल मीडिया पर जबदस तक कर देखने को मिल रही है वैसे आपको बता दे कि सल्मान खान के फिल्म टाइगर 3 में शारुक खान भी दिखाई देंगे और उनका करीब 25 मिनट का कैमियो होगा फिल्म के बारे में ये बताया जा रहा है कि जब सल्मान खान पाकिस्तान की पकड़ में आ जाएंगे उनको ISI जब पकड़ लेगी उस वक्त उनको बचाने के लिए पठान यानि शारुक खान पहुचेगा तो फिल्म में करीब कह सकते हैं दोनों स्टार्स होंगे लेकिन इसके बाबजूद सल्मान के उपर इस बात की टेंशन होगी कि क्या उनकी एक सुपर हिट सीरीज है टाइगर सीरीज की फिल्म में तो क्या ये फिल्म जवान और पठान को कमाई के मामले में पीछे छोड़ पाएगी या फिर क्या सल्मान की फिल्म टाइगर 3 500 करोड क्लब में अपनी जगा बना पाएगी तो चलिए आपको बताते हैं ये तो देखने वाली बात होगी कि क्या ऐसा होना पॉसिबल है वैसे अगर देखा जाए तो सल्मान और शारुक के अगर बॉक्स ओफिस तो किसकी फिल्म जादा आगे है ये हम आपको यहाँ पर बताएंगे साल 2023 में अब तक शारुक खान की दो फिल्में रिलीज हो चुकी है और इन दोनों फिल्मों ने इंडिन बॉक्स ओफिस पर 1185 करोड तक का कलेक्शन किया है वहीं सल्मान खान की एक फिल्म आई किसी का भाई किसी की जान जो की इत के मौके पर आई थी और इस फिल्म ने 110 करोड तक का बिजनिस किया तो इस साल सलमान की भी फिल्म में आई हैं लेकिन उनकी फिल्म चली नहीं और किसी का भाई किसी की जान बहुत ही कह सकते एवरेज फिल्म रही तो अब बात करते हैं कि सलमान खान और शारुक खान में 100 करोड़ी फिल्मों के मामले में कौन अबवल नमबर है तो आपको ये बताएं कि 100 करोड़ी फिल्मों के मामले में सलमान खान शारुक खान पर भारी पड़ते हैं आपको ये बताएं कि सलमान खान की करीब 16 फिल्मे 100 करोड़ कलब का हिस्सा है मतलब उनकी 16 से जादा फिल्में ऐसी हैं जिन्होंने 100 करोड से जादा की कमाई की है जबकि शारुक खान की सिर्फ 9 फिल्में ऐसी हैं जिन्होंने 100 करोड से जादा की कमाई की आपको ये बता दे कि शारुक खान सल्मान के मुकाबले कम फिल्में भी करते हैं तो साल 2009 के बाद से सलमान खान के करियर में जबरदस्त उच्छा लाया था फिल्म वांटेड और दबंग के बाद जो है उन्होंने लगातार हिट फिल्म में दी हलाकि उनकी कई ऐसी फ्लॉप फिल्म में भी है जो की 110 करोड 150 करोड तक ही कमाई कर चुकी है तो ऐसे में सलमान क कि फ्लॉप से फ्लॉप फिल्म भी जो है 100 करोड क्लब में अपनी जगा बना लेती है किसी का भाई किसी की जान को दर्शकों ने बिल्कुल नकार दिया था लेकिन इसके बाब दूद उनकी ये फिल्म 110 करोड क्लब में पहुची अब बात करते हैं 200 करोड क्लब की तो इस क्लब में सलमान खान की 6 फिल्में है यानि सलमान खान की 6 फिल्में ऐसी है जिन्होंने 200 करोड से जादा की कमाई की है तो सलमान की जो 6 फिल्में है जिन्होंने 200 करोड से जादा की कमाई की है उनका नाम है टाइगर जिन्दा है भा वहीं शारुक खान के करियर की सबसे बड़ी फिल्म है जवान और उनकी इस फिल्म ने इंडियन वौक्स ऑफिस पर 642 करोर के कि अधिय। वहीं शारुक खान की 200 करोड वाली फिल्मों की बात करे, तो शारुक की सिर्फ 4 फिल्म में अब तक 200 करोड क्लब में हैं शारुक खान की फिल्म जवान और पठान तो 200 करोड क्लब में हैं ही, इसके अलबा उनकी फिल्म Happy New Year और Chennai Express ने भी 200 करोड क्लब में जगा बनाई वहीं आपको बता दे कि पठान और जवान से पहले शारुक खान 300 करोड कलब के मेंबर नहीं थे लेकिन साल 2023 उनके लिए कहीने कहीं मैजिकल ये रहा और उनकी दो फिल्मों ने जबरदस्त कमाई की वहीं शारुक खान के फिल्म डंकी भी क्रिस्मस के मौके पर रिलीज हो रही और माना जा रहा है कि ये फिल्म भी शारुक की कम से कम 500 करोड की कमाई करने वाली मूवी होगी क्योंकि इस फिल्म को लेकर बहुत अच्छा बज आ रहा है कहा जा रहा है एक तो यह राजकुमार हिरानी इसके डिरेक्टर है और दूसरी तरफ इस फिल्म की कहानी कुछ अलग होगी और ऐसे में शारुक के फैंस उनकी इस तीसरी फिल्म का भी बेसबरी से इंतिजार कर रहे है चलिए अब बात करते हैं कि आल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्मों के मामले में शारुक और सल्मान एक दूसरे को किस तरह से टकर देते हैं तो शारुक खान की अब तक तीन फिल्में आल टाइम ब्लॉकबस्टर रही है एक तो है DDLJ, दूसरी है पठान और तीसरी है जवान जी हाँ DDLJ जो है शारुक खान के करियर की सबसे बड़ी फिल्म मानी जाती है सबसे अच्छी फिल्म मानी जाती है वहीं अब पठान और जवान को भी कह सकते हैं कि बॉक्स ओफिस पे अच्छी कमाई करने की वज़ा से लोग जो है इन दोनों फिल्मों की बहुत चचा रही वहीं अगर सल्मान खान की बात करें तो इनकी आल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्मों में से रही है मैंने प्यार किया हम आपके हैं कौन और बजरंगी भाईजान इन तीनों फिल्मों को सल्मान के करियर में आल टाइम ब्लॉकबस्टर माना गया है वहीं अगर हम फुटफॉल कलेक्शन की बात करें तो सल्मान खान जो है इस मामले में शारुक खान से आगे है क्योंकि सल्मान खान की फिल्म जो है हम आपके हैं गॉन उसको साठे शाड़े साथ करोड दर्षकों ने सिनिमा घर में जाकर देखा है जबकि इस मामले में शारुक खान की फिल्म DDLJ वो चौथे नंबर पर है और उनकी इस फिल्म को करीब 3.5 करोड दर्शकों ने जो है सिनिमा घर में जाकर देखा तो अगर साल 2023 को छोड़ दिया जाये तो सल्मान खान कहीं न कहीं शारुक खान पर भारी थे उनकी 16 फिल्मे 100 करोड क्लब में हैं उनकी 6 फिल्मे 200 करोड क्लब में हैं और साल 2009 के बाद से सल्मान खान का करियर शांदार चल रहा था बड़िया बड़िया फिल्मे कर रहे थे सल्मान खान की कोई भी फिल्म डेर सो करोड से कम की कमाई करती ही नहीं थी लेकिन ऐसे में देखा जाए तो अभी फिलहाल शारुक खान ने जबरदस्ट वापसी की ऐसी वापसी की है कि बस पूरे वॉलिवूड को वकही न कहीं उन्होंने बिल्कुल जो घाटे में चल रहा था वॉलिवूड उसको मुनाफे मिला दिया और अकेले शारुक खान ने इस साल 1163 करोड की कमाई की और अभी उनकी एक और फिल्म डंकी जो है वाणी बाकी है दूसरी करा सलमान खान के तमाम फैंस उनकी फिल्म टाइगर 3 का बेसबरी से इनजार कर रहे है सलमान खान के फिल्म टाइगर 3 को लेकर बहुत जबरदस्त बज बना हुआ है फिल्म के ट्रेलर को बहुत पसंद किया गया है फिल्म के जो गाने रिलीज हुए थे वो भी पसंद किये जा रहे है और ये एक फ्रेंचाइजी फिल्म है जैसे एक था टाइगर, टाइगर जिन्दा है और उसके बाद टाइगर 3 तो फ्रेंचाईजी फिल्मों का बॉलिवुड में बहुत जादा क्रेज रहता है आपने गदर 2 में देखा किस तरह से लोगों ने गदर मचा दिया जाकर सिनमा हो घरों में तो वही कही न कहीं सलमान खान के फैंस भी जो है उनकी टाइगर सीरीज की फिल्मों को बहुत पसंद करते हैं और माना जा रहा है कि टाइगर 3 अब 500 करोर क्लब में तो जाएगी ही जाएगी लेकिन ये देखने वाली बात होगी कि क्या सलमान खान शारुक खान का रिकॉर्ड तो पाएंगे